कि बैचाक शुरू होने वाली है पर्याचन पर कारेकारी समू समीती की बैचाक होने वाली है शहर में सिक्योरिची की कड़े बंदोबस किये गए हैं शहर को दुलहन की तरह सजाया गया है अब से कुछी देश बाद कारेक्रमों का सिल्सला शुरू होगा कई कारेक्रम आज तै किये गए हैं जिसमें डल जील में शुकारे की राइट तमाम डेलिगेट्स को दिलाए जाएगी न्यू पोलो व्यू मार्केट की सेर यहाँ पर डेलिगेट्स को कराए जाएगी और फिर कल से SKICC में बैचकों का सिल्सला शुरू होगा टुरिजम वर्किंग ग्रूप की यह तीसरी बैचक का यहाँ पर होने वाली है और टुरिजम के लिहाँ से किस तरीके से कदम उठाने हैं उसके कई मुद्व पर चर्चा होगी मन्थन होगा इसके अलावा ये माना जा रहा है कि यहां से जमो कश्मीर के टुरिजम को अंतराश्य अस्तर पर एक नई पहचान मिलेगी तस्वीरे आप एरपोर्ट की देख रहे हैं जहां विदेशी महमान पहुंचे पारंपरिक तरीक तो तस्वीरे आप देख रहे हैं जी ट्वेंटी को लेकर एरपोर्ट से यह तस्वीरे सामने आई हैं यह इतिहास में अपने आप में पहला मौका होगा जब सी नगर इतने बड़े अंतर राश्ट्रिय समेलन की मेजबानी कर रहा है कश्मीर में जी ट्वेंटी जोरो से मन आई जा रहा है पूरा शहर जी ट्वेंटी की मेजबानी करने के लिए तयार है आज से दो दुन तक जी ट्वेंटी शिकर समेलन की कुछ बेट के यहां पर आयोजित की जाएंगी श्रेक कश्मीर इंटरनाशन सेंटर में इन बैट को का आयोजन किया जा रहा है इसके सांस्कृतिक कार्यक्रमों का भी आयोजन्न किया गया है इसी के साथ साथ विदेशी महमानों को कश्मीरी खानपांस से भी रूबरू कराया जाएगा लगबग पचास किसम के यहां पर जो खानपांस से जुड़े हुए जितने भी वियंजन है वो इने चखाये जाएंगे इस पड़ावा मिलेगा जमो कश्मीर को अंतराश्ट्रिय तुरिजम मांचित्र पर यहां से स्थापित करने के नए आयाम खुलते हुए नजर आ रहे हैं और इस पर जादा बातशीत करने के लिए हमारे दो वरिश्य सयोगी हमारे साथ जुड़े हुए हैं सीनियर एडिटर न्यूज एटीन जेके लेच तेजिन्दा सिंग सोडी जी हमारे साथ जुड़े हैं और दिली से हमारे सहयोगी शैलेंदर हमारे साथ जुड़े हुए हैं सबसे पहले मैं तेजंद जी काई रूख करूंगी क्यूंकि तेजंद जी जम्मो कश्मीर में जिस तरीके से खासतर पर स्ट्री नगर में G20 का आयोजन हो रहा है और माना ये जा रहा है कि इस आयोजन के बाद अंतरास्ट्रीयस सर पर जम्मु कश्मीर को खास तोर पर कश्मीर को जो पहचान मिलेगी और एक जो नेगेटिव इमेज जम्मु कश्मीर की हमेशा से स्थापत होती रही है उस इमेज को बदलने में ये event है ये कही न कहीं बहुत महत्वपूर्ण थाबत होगा दिखिए जैसमी ना सिर्फ उस negative image को जो बनाई जा रही थी कुछ वेस्टर इंट्रेस्ट के जरीए की global platform पर ये बताया जा रहा था कि कश्मीर में हालाट ठीक नहीं है लेकिन इस तरह का जब event आज सिरी नगर में हो र किनियूसली रिपोर्ट कर रहे हैं across various areas की किस तरह लगबग 120 के करीब जो delegates हैं जिसमें 60 delegates foreign से हैं कुछ delegates भारत से भी हैं कुछ delegates ऐसी country से हैं जिनको special invitation दिया गया है जी 20 के इस event में हिस्सा लेने के लिए तो एक global community में एक message आएगा कि कश्मीर जो है वो बाहें खोल के सब को welcome करने के लिए पूरी तरह से तयार है कश्मीर आप आएए हालात बिल्कुल ठीक हैं लोग वहां पर आपका स्वागत करेंगे और एक global platform पे एक message ये जाएगा कि देखिए कश्मीर जो है वहां का tourism कश्मीर का हैंडी क्रैफ्ट कश्मीर की जो लोग हैं कश्मीर का विरसा है ज शैलेंदर वांगू कंटिन्यूसली रिपोर्ट कर रहे हैं कि कैसे पाकिस्तान भी एक दुष्परचाचर कर रहा है आह चाइना हालनकि चाइना ने यह कहा है कि वो अपने जो अपने रिपेसेंटेटेव हैं वो इस एवेंट में नहीं बھیजेंगे तो एक वो अउ दुष से डेलीगेट्स का स्वागत किया जा रहा है एär पूर्ट पे उनके अराइफल से लेकर वैन्यू तक ले जाने में किस तरह किशमीरी लोग उनका स्वागत करें तो एक मेसेज जा रहा है कि किशमीर भाहें छाला के इन लोगों के स्वागत के लिए आतर है ये जो तीन दिन का ये एवेंट रहेगा कश्मीर की विभिन जमु ना सेवा की जमु कश्मीर के जो विभिन इलाकों का कलचर है जो टैडिशन है वहाँ का रहन सेहन है खान पीन है उसे शोकेस करने का एक गलोबल हम है और उसे पूरी तरह से जो यह इवेंट है उसे यूज करेगा जी बेकुल और शलेंदर का रुक कर लेते हैं हमारे एडिटर हमारे साथ जुड़े हुए हैं शलेंदर हमारा आप बहुत पहले भी चर्चा कर चुके हैं जिस तरीके से अंतराश्ट्रिय मंचों पर पाकिस पहुच रहे हैं यहां की आबो अबा को देख रहे हैं जिस तरीके से बदलाव 2019 के बाद यहां देखने को मिला है उस बदलाव का गवाह बनकर वो अपने अपने देशों में जाएंगे और खास एडवाइजरी जो कुछ देशों ने जारी की है जमो कश्मीर के ना विजच करने को लेकर कहीं न कहीं माना यह जा रहा है कि अब उसमें भी बदलाव देखने को मिलेगा यह एक ऐसा मौका है जब कि कश्मीर की खुबसूर्थी को एक अंतराश्ट्रिय मंच दिया गा और यह पहली बार है कि इतने बड़े पैमाने पर जी ट्वेंटी यानि ग्रूप ओफ ट्वेंटी बीस ऐसे बड़े देश जो वर्ल्ड के सबसे बड़े एकॉनमीज है वो उनका यह ग्रूप है जब उनके डिलेट्स वहाँ पर आएंगे तो जाहिर तोर पर एक मैसेज पॉजिटिव मैसेज जरूर जाएगा जैसे कि अबीर तेजिंदर बता रहे थे हमारी कलीग कि एक तरफ जहाँ पाकिस्तान लगातार कैम्पेनिंग कर रहा था भारत विरोधी वो कैम्पेनिंग कर रहा था इस इवेंट को लेकर खास तोर से वो सोचल मीडिया पर प्रोटेस्ट भी वहाँ पर करा रहा था और आ कश्मीर की असली तस्वीर देखेगी और वहां पर डेलिगेट्स आ रहे हैं जब वह वापस आपने कंप्रीज में जाएंगे तो वह ज़रूर कहेंगे कि कितनी खुबसूरत यह तस्वीर है बिकुल तेजनल जी कश्मीर ने क्यूंकि बीते 33 सालों से जिस तरीके के टेरिरिरिजम के दंश को जहला है फिर उसके बाद 2019 के बाद जब 370 हटा उसके बाद यह माना जा रहा था कि बहुत बड़ा बदलाव देखने को मिलेगा लेकिन उस वक्त करोना ने चोट कर दी और दो साल तक क्या हालात रहे वोई ग्लोबल रिसेशन की चपेट में जमो कश्मीर भी आया था ऐसे में अब डुमेस्टिक एकॉनुमी के लिए इस इवेंट को कितना महत्वपून माना जाए जमो कश्मीर की एकॉनुमी को यहां से बूस्ट मिलेगा ये भी लोगों में आश देखे जमो कश्मीर की एकॉनुमी को बूस्ट तो मिलेगा लेकिन आप देखे जब से धारा 370 हटाई गई थी 5 अगस्ट 2019 को तब से लेकर अब तक का यह सबसे बड़ा इवेंट है हला कि कई इवेंट जो हैं उपलान किये गए थे लेकिन कोविड काल की वज़े से जो लॉक डाउन लग गए उस वज़े से कई इवेंट जो है नहीं हो पाए लेकिन भारत सरकार ने ये डिसाइड किया कि अगर G20 भारत इस बार भारत को G20 की प्रेसिडेंसी मिली है जबकि बाकी इवेंट जो है वो अलग-अलग शहरों में जैसे फाइनेंस का हमने इवेंट देखा मुंबई में है क्शमीर जो है कशमीर दुनिया में माना जाता है अपनी नेचरल ब्यूटी के लिए अपने टूरिस्ट स्पॉर्स के लिए तो इसी लिए कशमीर को चुना गया कि जी टूरिस्म रिलेटेड मीट होगी कशमीर घाटी में होगी आज तीन बजे से ये मीटिंग शुरू हो रही है कई अलग अलग विभिन इन चीजों पे चर्चा होगी कि कैसे जम्मू कशमीर जो एक टाइम पे फिल्म इंडस्ट्री का हब हुआ करता था बॉली वोड की जितनी भी आप एक टाइम की मूवीज देख लें वो जम्मू कशमीर में ही उनकी शूटिंग होती थी लेकिन जब है फिर से एक बार रिवाइव किया जाए फिल्म इंडस्ट्री को वहाँ पर फिर से अट्रैक्ट गिया जाए लेकिन कहीं न कहीं एक कुछ रेट टेपिजम या कहीं वज़ा से वहाँ पर वो वापस रिवाइवल नहीं हो पा रहा था लेकिन अभी जो जो नई फिल्म पॉ करें तो यह जो इवेंट है सिर्फ ये जो मेसेज है सिर्फ ना जम्मु किशमीर के लिए नहीं बलकि पूरे फलबल प्लाइटफर्म के लिए लोगों में मैसेज कनवे किया जाेगा कि किgender है से यह जम्मु किश्मीर J Ave आपको वेलकम कर रहा है जी बिल्कुल शेलेंदर जब से इस बात की अनाउंस्मेंट हुई थी कि G20 जमो कश्मीर में होगा खासतोर पर श्रीनगर में होगा तब ही से हमने देखा था कि पाकस्तान के तरफ से कुछ इस तरह की की हरकते की गए चाहे वो सोशल मीडिया पर प्रोपोगेंडा चलाया गया हो या फिर कुछ ऐसी साज़िशों को अंजाम दिया गया हो जिससे लोगों में डर और खौफ का महौल पैदा हो चाहे वो डांगरी हो फिर पुझ में हाल ही में क्या किया टेरिस्स ने वो हमने देखा इंफिल्ट्रेशन किस तरीके से टेरिरिस्ट की यहाँ पर की गई कितना लंबा आपरेशन तरी नेतर यहाँ पर चला तो हर संभव कोशिश पाकिस्तान द्वारा की गई कि G20 को एफेक्ट किया जाए लेकिन अब जब शांतिपूल तरीके से यहाँ पर महमान आ रहे हैं रंगारंग कारिकरम देखने को मिल रहे हैं एक जमो कश्मीर की जो वाइब्स हैं वो बिलकुल अलग नजर आ रही है ऐसे में उन ताकतों के लिए भी एक बहुत करारा जवाब होगा जिन्होंने हमेशा से ये कोशिश की है कि श्री नगर जो एक सेंसिटिव इलाके के तौर पर जिसकी पहचान थी उस पहचान को वैसे ही रखा जाए कि एक डिस्टर्ब इलाका है और एक अस्थर इलाका है वैसा ही रहे उन्हें भी एक जवाब होगा ये अब बिलकुल जाहिर तोर पर पांच अगस 2019 के बाद मैं ये एक मास्टर स्ट्रोक है जब की एक इंटरनेशनल ग्रूपिंग को एक इंटरनेशनल प्लैटफॉर्म पर कश्मीर को शोकेस किया जा रहा है और विदेशों से मेहमार वहां पर पहुंच रहे हैं जैसे मैं अब भी बताया कि पाकिस्तान के विदेश मंत्री इस वक्त पियोके में मौझूद है और कल भी वहां पर प्रोटेस्ट करने वाले हैं इस इवेंट के किलाफ क्योंकि उनके बस और कोई चारा नहीं है बेचानी है पाकिस्तान में क्योंकि लगातार वो इसका विरोध करते आ रहे हैं यहां तक कि पाकिस्तान के विदेश मंत्री ने यहां गोवा आकर भी भारत को खुले हम धमकी दी थी एक तरफ जहां भारत की निजबानी कर रहा था SEO Summit के दोरान और वहीं उन्होंने भारत को धमकी देड़ा ले थी इस इवेंट को लेकर कि अगर यह इवेंट कराया जाता है तो हम इसका जवाब बहुत माकूल देंगे तो लेकिन जाहिर तोर पर पूरी दुनिया इस वक्त भारत के साथ खड़ी है पूरी दुनिया यह देख रही है कि कश्मीर में हालात किस तरह से बदले है सेक्यूरिटी के अगर हम बात करें अगर कोई सवाल खड़े करता है सेक्यूरिटी इतनी टाइट क्यों है तो यही इवेंट आप देख लिए जो अपसे पहले हिरोशिमा में हुआ था आपसे कुछ दिन पहले जहां पर दान मंतरी मोधी भी गे थे वहाँ पर भी ऐसी हमने सेक्यूरिटी देखिए जहां पर भी दुनिया बर से डेलिगेट्स आ रहे हो वहाँ पर सेक्यूरिटी रहना अनिवार रहे है लेकिन यह जरूर है कि एक तरफ जहां पर दुनिया बर से क्योंकि यह से अब भी वताया कि लोकल टूरिस्ट तो एक लाख एक करोड़ असी लाख क्या स्पास रिकॉर्ड तो टूरिस्ट इस साल पहुंचे हैं श्रीनगर में तो जाहिर तोर पर इसमें डूमेस्टी टूरिस्ट जादा है तो ऐसे में हर कोई चाहता है कि वहां पर इंटरनेशनल टूरिस्ट एक बार फिर वाधी का रुख करें अब हमने फिल्मों की शूटिंग वहां पर देखी है बड़े-बड़े स्टार्व वहां पर पहुंच रहे हैं ओटीटी प्लैटवर्म के स्टार्व भी वहां पर पहुंच रहे हैं तो जाहिर तोर पर हर कोई चाहता है यह वो प्रगति की रह पर आगे बढ़े लेकिन कु से विकास ने भी एक अलगी रफ्तार पकड़ी है श्री नगर में किस तरीके से पूरे इलाखे को डेवलप किया गया चाहे जैलम रिवर फ्रेंट की बात कहीं है या फिर पोलो विउ मार्केट की बात करें इसके अलावा कई ऐसे बहुत से टुरिस्ट स्पॉट है जोने रहे हैं कि एक करोड़ अठासी लाग के असपास टुरिस्ट इस बार पहुंच रहे अभी तक ये हाफ एरली आंकड़ा है यहां पर दो करोड़ के असपास तक टुरिस्ट यहां पर पहुंच चुका है अंतर राश्टियर टुरिस्ट भी यहां पर पहुंचे उसके नए आ गारत देखा, death and destruction देखा, कश्मीर में development कुछ हुआ नहीं, उसके बाद भी जो central government का ये कहना है कि जितना भी पैसा कश्मीर में pump किया गया, वो पैसा corruption का शिकार हुआ, वो कश्मीर की development के लिए इस्तमाल नहीं हुआ, लेकिन जब से 370, धारा 370 को हटाया गया है, तब से आप पहले होनी चाहिए थी, वो अब सामने नजर आ रही है, आप देख लीजे, चाहे स्मार्ट सिटी प्रजेक्ट के तहरे जो कश्मीर में, सिरी नगर सिटी में ही आप देख लीजे, जिस तरह के redevelopमेंटल प्रजेक्ट आया है, पोलो व्यू को पूरी तरह से redevelop करके लोगों कुमीर, सिर्फ जो बॉली वूड है, सिट अससे ही अट्रेक्ट करने की कोशिश नहीं कर रहा है, लेकिन ऐसा कोशिश करगाँ है कि फोरेंड के जो मूवी मेकर्स हैं, जो आपरॉड के मूवी मेकर्स हैं, वो भी कशमीर घाटी में हैंब ही हमने देखा कल ही साऑदी तो इस तरह की एक positive जो approach है एक positive display of कश्मीर है लोगों को abroad में दिखाने के लिए कि देखिए कश्मीर में हालात सुधर चुके हैं कश्मीर डेवलप हो चुका है पाकिस्तान और पाकिस्तान में बैठे हुए जो आतंकवादी हैं तो चाहेंगे कि एक नाकारत तस्वीर जो है कश्मीर की पेश की जाए लेकिन इसलिए जैसे मेरे कलीग शैलंदर भी ये बता रहे थे कि जो security बंदोबस्त है कश्मीर में वो करना बिलकुल जरूरी था जो आतंकवादी हैं आतंकवादी उनको क्या चाहिए उनको सिर्फ एक मौका चाहिए कि वो किसी ना किसी तरीके की आतंकवादी हमला गतीवीदी जो है वो करके ये दिखाएं अपना प्रेजेंस दिखाएं लेकिन हमें इस सिक्यूरिटी की वेज़ा से ये चीज़ नहीं पता चलती कि ऐसे कई अटेम्ट हैं जो आतंकवादी करना चाहेंगे लेकिन वो सिक्यूरिटी की वेज़ा से फॉयल हो रहे हैं लेकिए जी सेवन जो हीरोशीमा में अभी हुआ यहाँ पर इससे जाधा सिक्यूरिटी औरेंजमेंट थी तो हम ये कह सकते हैं कि सिक्यूरिटी औरेंजमेंट एक मजबूरी होता है जब आपके किसी भी जगह पर वी वी आइपीज आ रहे होँ इस तरह के सिक्यूरिटी बंदो बस हर जगा होंगे लेकिन क्योंकि ये कश्मीर है तो आपके जो पडोसी मुल्क हैं चाहे वो पाकिस्तान हो चाहे वो चाइना हो वो एक हाउ हला बनाने की कोशिश करेंगे ये दिखाने के लिए कि उनका जो प्रोपगेंडा है भारत परोपगेंडा हूं कहींना कहीं सफल हो रहा है लेकिन वह प्रोपगेंडा बिलकुल फैल हो चुका है जब हब देखिए कि आज 120 डिलिगेट्स कश्मीर पहुँच चुके हैं साथ से जद्व प्रोपगेंडा मिलकों चाहा आ आइए जिनमें G20 मिलकों के डिलिगेट्स ही बलकि उन कई countries के delegates हैं जिनको special invitation दिया गया है, special invites हैं, वो आके कश्मीर को, कश्मीर के लोगों को, कश्मीर के handicraft को, कश्मीर के जितना वहाँ पर culture, tradition, उसे witness करेंगे, अपने साथ वो एक message लेकर जाएंगे, जब हम वहाँ पर जो वी वी आईपीज हैं, वो वहाँ पर safe हैं, त आम लोग जो हैं उस country के, क्योंकि आप दिखिए, जब किसी country के delegate आपके यहाँ पर आते हैं, तो आम लोगों में curiosity होती है, कि हमारे वहाँ से लोग इस देश में गए हैं, इस जगा पर गए हैं, तो क्यों ना, हम भी जाके उस जगा की जो महमान नवाजी है, उसका लुट उठाएं, तो इसलिए ये एक chain reaction होती है, कि एक इनसान आता है, वो जाके 10 लोगों को बताएगा कि कश्मीर कितना सुन्दर है, और वो 10 लोगों में से अगर 5 लोग ही वहाँ पर आके विजिट कर लेंगे, तो एक message जो है, वो लोगों में फैलता जाएगा, कि कश्मीर की economy क बहुत help करेगा जी, बिल्कुल, आचा भी यही की जा रही है, कि जो विदेशी महमान यहाँ पर पहुंचें, वो peace ambassador बन करें अपनी अपनी countries में जाएं, यही उमीद के साथ था, बहुत सराज नेताओं ने tweet भी किया है थे, जिंदर जी और शेलेंदर आप प्लीज लगाता जी 20 को लेकर चर्चा जारी है और किस तरीके से ये एवेंट आगे रुख लेगा, उस पर हम बाक्षित करेंगे